नमस्कार दोस्तों, आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल आपका स्वागत है। मैं सुरेश कुमार एक बार फिर से आपके साथ। दोस्तों आज बात करेंगे ITI 1st year और आज बात करेंगे हम EMPLOYABILITY स्किल के पेपर की, जो आपका पिछली बार 22 अगस्त को किस प्रकार ये पेपर पूछा गया था। तो ये पूरे क्वेश्चन लगभग इसमें 25 क्वेश्चन आएंगे, पूरे क्वेश्चन अटेंड करना, लगभग पूरा पेपर यहीं से पूछा जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। और आपका पहला क्वेश्चन क्या है? तो पहला क्वेश्चन है स्वचालन का क्या फ़ायदा है। तो बताओ दोस्तों स्वचालन दोस्तों का क्या फ़ायदा है? तो इसका राइट आंसर आएगा ऑपरेशन का समय कम दिया। तो राइट आंसर क्या आ गया? ए। अगला क्वेश्चन है फीडबैक में मदद करता है, यानी फीडबैक में मदद क्या करेगा आपका? तो फीडबैक में दोस्तों मदद करेगा, यानी आपका पहला सेवा में सुधार करे, ये भी है फीडबैक में मदद करता है। प्रक्रिया या प्रणाली को संशोधित करे, ये भी करता है दोस्तों। ग्राहकों की संतुष्टि को बेहतर तरीके से पूरा करे, ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर आएगा डी, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन पब्लिक स्पीकिंग के तीन पी का तत्व नहीं है, यानी तीन तत्व कौन सा नहीं है? तो दोस्तों आपका राइट आंसर है कि आपका ए, डी और सी तो है नहीं, तो इसमें आपका जो प्रोसेस है ये इसका राइट आंसर आएगा, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन अच्छे से समझना, किसी देश की आर्थिक विकास खालिस्तान है, तो आर्थिक विकास किस पर डिपेंड होती है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर आएगा वस्तु और सेवाओं के उत्पादन में वृद्धि, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन है, पीसी से टेलीफोन लाइन को जोड़ने के लिए किस युक्ति का उपयोग किया जाता है? तो वो होता है दोस्तों आपके मोडेम। यानी दोस्तों आपके ये पेपर है लगभग 90% क्वेश्चन यहीं से आएंगे। आप अगर निम्न इंपोर्टेंट क्वेश्चन सीरीज पढ़ रहे हो वो पीडीएफ वो भी पढ़ो, अच्छी बात है, लेकिन इनको भी देखना क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन यहाँ से रिपीट कन्फर्म होंगे और वहाँ से भी आते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप पर सारी आपको कोई सी पीडीएफ फाइल हर अवेलेबल है, तो आप डिस्क्रिप्शन जाके टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है, माल के उत्पादन में लगे उद्यमों को खालिस्तान के नाम से जाना जाता है, तो दोस्तों इसे जानते हैं विनिर्माण उद्यम। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कैरियर यात्रा का अर्थ क्या है? तो दोस्तों इसका है इसमें कई कार्य शामिल है, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन है, पी डी सी ए चक्र में पी का अर्थ है, तो दोस्तों इसमें पी का अर्थ आएगा आपका प्लान, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, और क्वेश्चन है पर्यावरण को बचाने के तीन आर है, तो दोस्तों पर्यावरण को बचाने के तीन आर आपके कौन कौन से आते हैं? तो दोस्तों इसमें आते हैं आपका एक तो कम करे, एक रिसाइकल, एक पुनः उपयोग करें, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर आएगा। अब काफ़ी बच्चों ने कभी क्लास नहीं ली तो ये चीज़ें उनको थोड़ा अजीब भी लगेगी। तो देखो दोस्तों, अभी एग्जाम के लिए पास होने का ये एक आपके लिए जुगाड़ है, तो आप अच्छे से इन पेपरों को ध्यान से पढ़ के जरूर जाए। एक दो बार आप क्लास देखोगे तो वैसे भी क्लियर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए मुख्य ग्रीन हाउस गैस कौन सा है? तो दोस्तों उसके लिए होता आपका कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये इसका ग्रीन हाउस प्रभाव है। अगला क्वेश्चन है, स्वॉट और विश्लेषण में एस का अर्थ क्या है? तो एस का अर्थ क्या है दोस्तों? तो इसका है स्टैंडिंग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, के ए आई जेड एन यानी काइजन का अर्थ है, तो काइजन का अर्थ है दोस्तों निरंतर सुधार, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन अगला है दोस्तों, निम्न में से कौन से वक्तव्य वितरण सत्य है? तो दोस्तों इसका सत्य होगा, आप जितनी अधिक समस्याओं का समाधान करेंगे समस्या को सुलझाने में आप उतने ही बेहतर होंगे, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन है, आईएसओ स्टैंडर्ड के लिए खड़ा है, यानी ये किसके लिए, यानी यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म पूछ रहा है। तो दोस्तों वैसे इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन दोस्तों यहाँ पर पूरा दे रखा है लेकिन कहीं भी पूरा नहीं, तो इसका आएगा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन स्टैंडर्ड, ठीक है। और आपका अलग अलग ऑप्शन में अलग अलग दे रखा है, लेकिन ये क्या है, गलत है, क्योंकि इसमें दोस्तों इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन तो है, लेकिन यहाँ पर पहले आई की फुल फॉर्म दे दी इंटरनेशनल, फिर पहले ओ की दे दी यानी ऑर्गेनाइजेशन आ गया, फिर एस की बाद में दी है, ठीक है। तो यहाँ पर पूछ रहे हैं किसके रूप में खड़ा होता है, अगर फुल फॉर्म होता तो वो अलग होता। अगला क्वेश्चन है, कौन सा सकारात्मक दृष्टिकोण का परिणाम नहीं है? तो बताओ दोस्तों कौन सा नहीं है, तो वो है उदासी। अगला क्वेश्चन है, आप एटीएम से पाँच सौ रुपये निकालते हैं, पाँच सौ रुपये निकालते हैं और एटीएम मशीन रुपये पाँच सौ देती है, यानी आप पाँच सौ रुपये निकाल रहे हो लेकिन वो आपको पाँच हज़ार दे रही है, तो निम्न में से कौन सा नैतिक रूप से सही नहीं है? दोस्तों वो हो गया आपकी शिकायत दर्ज करना, यानी वहाँ पर आपको शिकायत दर्ज करना चाहिए कि मेरे पास एक्स्ट्रा पैसे आ गए, गरीबियों को पैसे दे, ये नहीं करना चाहिए, यानी इसका राइट आंसर क्या आएगा आपका बी। अगला क्वेश्चन है, किसी कार्य के लिए किए जाने वाले कर्तव्यों और जिम्मेदारियों का लिखित विवरण खालिस्तान कहा जाता है, तो दोस्तों कहलाता आपका नौकरी का विवरण। अगला क्वेश्चन है, वह शब्द जो किसी दूसरे शब्द के समान होता है लेकिन अर्थ में भिन्न होता है जिसे खालिस्तान कहा जाता है, तो दोस्तों उसे कहते हैं हम होमोफोन। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प एक शब्द के पर्यायवाची को दर्शाता है जिसे हम एम एस वर्ड में टाइप करते हैं, यानी कंप्यूटर संबंधित क्वेश्चन है जिसे हम थेसोरस कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, गुणवत्ता खालिस्तान के बिना उत्पादों के उत्पादन के बारे में है, तो दोस्तों वह है आपका दोष।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा एक वेब आधारित लेखांकन है? तो दोस्तों कौन सा है? वो आपका है टेली। अगला क्वेश्चन है, क्रोधी व्यक्ति की बॉडी लैंग्वेज होगी, तो बताओ दोस्तों कैसी होगी? शांत ये तो होगी नहीं, दास्ताना ये भी नहीं होगी, आराम से और सुविधा ये भी नहीं होगी, आक्रामक। तो इसका राइट आंसर आएगा आपका डी, यानी उसकी बॉडी हो जाएगी आक्रामक। अगला क्वेश्चन है, ऐसे गुण है जिन्हें नकारात्मक माना जाता है और जिन पर काम करने की आवश्यकता होती है, दोस्तों वो कौन सा होता है? तो वो होती है व्यक्तिगत कमजोरी। अगला क्वेश्चन है, रूप में हाँ खाल हाँ खालिस्तान के रूप में जाना जाता है, यानी किसके रूप में जाता है? तो वो होता है दोस्तों रिज्यूम। तो इसका राइट आंसर आएगा आपका डी। अगला क्वेश्चन, सफलता प्राप्त करने के लिए कौन सा आवश्यक लक्षण नहीं है? दोस्तों आपका अनएथिकल वर्क है, यानी D option sorry C option इसका राइट आंसर आएगा। तो दोस्तों ये आपके टोटल क्वेश्चन हो चुके हैं, तो अभी के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।